हेलो स्टुदेंट्स, गुड मॉर्निंग, आज हम क्लास थर्ड का चेप्टर सेकिंड का पेज नमबर 16 पढ़ेंगे, ओकी स्टुदेंट्स, स्टुदेंट्स यहां दिया गया है, write the numbers in expanded form, हमें कुछ numbers दिये गये हैं, ठीक है, और हमसे क्या पूछा गया है, कि हमें किस form में लिखना इनको expanded form में, expanded form मतलब होता है विस्तारित रूप, इनको पूरी तरह से हमें विस्तारित रूप में लिखना है, ओके स्टुदेंट्स, देखिए, यहां लिखा हुआ है 131, ठीक है, तो स्टुदेंट्स, देखिए, जो हमारा ये 1 है, 1 प्लेस पर है, 3 जो है, 10 प्ल प्लेस पर है, वो 1 है, तो स्टुदेंट्स, हम क्या लिखेंगे इनको प्लेस पर हमारा क्या आ जाएगा? 1 यह आ गया, 10 प्लेस पर आ जाएगा, 3 और ये 1, यह 100, यह 30 आएगा, ठीक है, 1, प्लेस पर 1 फिर यहां पर 3 दिया गया, 131 है, तो क्या आ जाएगा? 131 का 100 प्लस 30 प्लस 1 यह हमें इस तरह से क्या लिखना है? expanded form में लिखना है ओके students अब इसी तरह next दिया गया 183 ठीक है? तो देखिए 100 प्लस 80 प्लस 3 तो क्या हो जाएगा? यह इसका expanded form 183 का 100 प्लस 80 प्लस 3 इसी तरह से 212 है तो 212 का expanded form क्या जाएगा? 200 प्लस 10 प्लस 2 तो इसी तरह से students 246 है तो 200 प्लस 40 प्लस 6 246 हो जाएगा 246 का expanded form हो गया इसी तरह से students कुछ और numbers दिये गए हैं जो आपको राइट करना है किसमें? एकस्पेंडेट फॉर्म में इन बॉक्स में अब इसी तरह देखते हैं आगे क्या पूछा गया है? एकस्पेंडेट फॉर्म यानि कि विस्तारित रूप अब जो हमने इस तरह से लिखा था ओके इस तरह से हमने राइट किया था इसको अब इसी तरह से इन्होंने दे दिया गया है हमें एकस्पेंडेट फॉर्म के रूप में दिया है ठीक है? अब हमसे पूछा है क्या? शोर्ट फॉर्म मतलब इसका शोर्ट रूप लिखना है, शोर्ट फॉर्म लिखना है, मतलब छोटे रूप में लिखना है इसका विस्तार कर दिया, इसको अब शॉर्ट में कर देंगे तो देखिए 100 प्लस 50 प्लस 2 तो क्या आ जाएगा ये 152 expanded form से short form क्या आगा है students 152 इसी तरह दिया है 100 प्लस 80 प्लस 4 तो क्या आ जाएगा students यहां हमें दिया 1 दिया था और 4 दिया था और यहां पे blanks था blank है जो हमें यहां पे fill करना है तो यह 8 आ जाएगा इस तरह से क्या हो जाएगा इसका short form 184 ओके students इसी तरह से दिया है 270 प्लस 200 प्लस 70 प्लस 8 इसका short form क्या आएगा यह क्या है expanded form है और यह short form है तो 278 आ जाएगा ओके students पहले हमसे पूछ लिया गया है expanded form short form में लिखकर फिर हमसे पूछ लिया गया है short form expanded form में लिखकर दे दिया गया है ओके students next पे देखते हैं क्या है who am I match the number okay students who am I मैं कौन हूँ और match करना है यहां पे हमें कुछ यहां पे लिखा है और यहां से हमें यहां match करना है one side से second side पे match करना है okay students I am equal to eight tens मतलब मैं किस के बराबर हूँ eight tens के बराबर students हम इस तरह से पढ़ते हैं one ten hundred okay तो इन्होंने कहा है eight tens eight tens तो देखिए one ten hundred यह हमें दिया हमने यह हमें यह पता है okay हम इस तरह से पढ़ते हैं इन्होंने कहा है यह eight tens पे तो हमें यहां देखना है कि eight tens क्या आ रहा है तो देखिए students यहां पे यह देखिए यहां पे हमें नहीं दिख रहा है लेकिन यह है eight tens अतलब जो zero है यह यहां पे क्या होगा zero यहां पे यह ten plus पे आ जाएगा तो यह आ जाएगा हमारा क्या 80, ओके, फर्स्ट का आपका किस से मैच होगा, I am equal to 810, जो होगा आपका मैच, 8 से, ओके, 80 से, इसी तरह से सेकिंड दिया है, If you hit a six after me, you score a century, यदि आप उसको six और मार देते हैं आप, तो आपका score क्या हो जाएगा, century, century means होता है students, जो hundreds, पूरा score कर ले क्या, hundred बना ले, hundred runs हो जाएगा, तो यदि उसका six और हो जाता, तो उसका score कितना हो जाता, century हो जाता, तो देखिए, six after me, मतलग six के बाद में, six के बाद में, तो देखिए, इससे पहले क्या होगा, hundred से पहले क्या होगा, यदि उसमें six को plus करेंगे, तो देखिए, यहाँ पे देखते हैं, यह तो सब ज़्यादा हैं, लेकिन यहाँ पे हमें यह दिखा, क्या, 94, अगर 94 में हम six इसको plus करेंगे, students, तो क्या हो जाएगा, hundred, जो हमारा score case में आ जाएगा, century में, okay, यह आ जाएगा आपका second number का, किस से match हो जाएगा, जी से, 94 से, okay, students, इसी तरह से, I come between, 80 and 90, मतलब मैं बीच में आता हूँ किसके, 80 के और 90 के, and my sum is equal to 10, मतलब मेरा जो sum है, मेरा जो जोड है, वो किस के बराबर है, 10 के बराबर है, 10 के बराबर है, 10 के बराबर है, okay, students, तो देखिए, 80 and 90, तो 81 से, हमें 90 के बीच के नंबर सो देखना है, 81 plus, इस तरह से देखेंगे, 80 plus 1, तो देखिए, 8 plus 1 किया हमने, तो क्या जाएगा, 9, इसी तरह से, 8 plus 2, यानि कि 82 को प्लस किया, तो आजाएगा कितना, 10, और इसी तरह से, 83 को, मतलब अलग-अलग करके, 8 plus 3 करा, तो 11 होता, तो इन्होंने पूछा, कहा है, कि मेरा sum जो है, वो 10 के इक्वाल है, तो देखिए, अब हमें यहाँ पे क्या देखना होगा, क्या मेरा अमे जाएगा, 82, तो थर्ड नंबर में क्या आजाएगा, स्टूडेंट्स, यह हमारा, यह से हमें मेर्च करना, इसको, ओके, I am exactly between 50 and 70, मैं किसके बीच में आता हूँ, 50 and 70 के बीच में, ओके, 50 और 70 के बीच में क्या आता है, स्टूडेंट्स, जैसे यहाँ दिया है, 50, फिर हमा जाहिए था, 60, तो स्टूडेंट्स, हम यहाँ देखते है, 60 है या नहीं है, ओके स्टूडेंट्स, यह देखिए, तो 60 यह रहा हमारा, ओके, तो क्या आ जाएगा, 50 और 70 के बीच में, 60 आ जाएगा, ओके, तो यह 60 हो गया, ओके, अब नेक्स्ट देखते है, I am double of 100, मैं क्य जो हूँ, डबल हूँ, किसका, 100 का, 5 नमबर पर क्या लिखा है, I am double of 100, मैं 100 का जो हूँ, डबल हूँ, अगर स्टूडेंट्स, हम डबल करेंगे इसका, 100 है, 100 का दुगना करना है हमें, 100 में 100 को हम प्लस करेंगे स्टूडेंट्स, तो क्या हो जाएगा हमारा, 200, तो हमें य जो 5 नमबर का है, वो किसे मेंच हो जाएगा, F से, ओके, जो कि I am double of 100, यह हो जाएगा, ओके स्टूडेंट्स, इसी तरह से यह आगे दियेगा है, I have 3 in my number and close to 50, मेरा नमबर जो 3 है, वो किसके close है, 50 के, 50 के close मतलब 50 से उपर के रहा है, तो यहां देखते हैं, 50 से उपर कौन सा नमबर है, तो देखी, यह दो 50 से बहुत ज्यादा है, यह 50 से कम है, यह भी ज्यादा है, यह भी बहुत ज्यादा है, तो यहां रहा हमारा 53, स्टूडेंट्स, यह आ जाएगा हमारा 53, ओके, 6 नमबर का जो है वो, B से मैच हो जाएगा, 53, अब देखते हैं, next 7 नमबर, I am equal to 5 nots of 100, इसी तरह से हमें यह देखना है, कि जो 100, 5 not होगे, जो 1 not क्या है, 100 का है, 100 रुपीज है, उसी तरह से 100, 100 को मिला कर 5 nots जो होगे, वो क्या हो जाएगे students, 100 में, प्लस किया 100, 100, ऐसे प्लस करेंगे 5 टाइम, तो कितना आ जाएगा हमारा students, 500, अब देखते हैं, यहा 8 पे है, if you hit a 4 after me, यदि आफ 4 मारते हैं, तो क्या हो जाएगा, you score half century, half century मतलब आपका score क्या हो जाएगा students, 50 हो जाएगा, कब जब आप 4 और हिट कर देते हैं, तो, ओके, तो देखिए, 50 में, 50 करना है हमें, 50 score कब होता, जब हमारा 4 और प्लस होता, तो यानि कि, अभी हमारे पास कितना होगा, 50 से कम, 4 कितना, 46, तो देखिए, यहाँ पर 46 कहीं दिखाए दे रहा है, तो यह रहा हमारा 46, ओके, इसका क्या आ जाएगा, मेज कित से हो जाएगा, यह 8 नमबर का, आई से, ओके, यह आपको fill करना है, यहाँ पर यह जो नमबर दी हैं, 67, 8, 9, 10, इन में, I come between 30 and 40, and my sum is 12, मतलब मैं बीच में आता हूँ 30 और 40 के, और मेरा sum जो है, मेरा जो योग है, वो 12 है, तो students 30 से 40 के बीच में, 31, 32, 33, इस तरह से हम देखेंगे, कहां तलब, 40 तक 30 से 40 के बीच, तो हमें फिर प्लस करके भी देखना है, 30 प्लस 1, 31 यह होगा, 3 प्लस 1, 4 हो 5 हो जाएगा, इसी तरह से हम देखेंगे, सब को प्लस करके, तो जिसका sum 12 आएगा, वो हमारा मेंच हो जाएगा, ठीक है, तो देखते हैं, यहाँ पे हम, 3 प्लस 8 करेंगे, पूरा 3 प्लस 9, 3 प्लस 7, इस तरह से 31 से 39 तलग हमारा, पूरा हमें 8 करना है, और फिर हमें देखना है, तो क्या आजाएगा, 3 प्लस 9, 3 प्लस 9 12 होगा, अब दिया है, लास्ट 10, I am sum of 20 and 120, मैं क्या हूँ, योग हूँ किसका, 20 का और 120 का, तो 120 में, अगर हम students 20 प्लस करेंगे, तो क्या आजाएगा, 140 आना चाहिए, अब हम यहाँ देखते हैं, कि 140 कहा दिया गया है, देखिए, यह रहा आपका, 10 नमबर का, C मैच होगा, जिससे, 140, okay students, तो यह आपको मैच करना है, इस तरह से, यह सभी में नमबर्स ढले हुए हैं, और यहाँ नीचे कुछ डला हुआ है, जो मैच करना है, जिससे, 1st से 5th तक यह हमने आपको यहाँ पे लिख दिये है, write कर दिये हैं, कि को किस से मैच करना है, अब 6 से 7 तलग जो है, वो आपको यहाँ पे डालना है, कि कौन सा किस से मैच हो रहा है, okay students,